हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर के नए चेयरमैन बिग्रेडियर सतीश कुमार शर्मा ने पदभार संभाल लिया है। हमीरपुर कार्यालय में पहुँचने पर चेयरमैन का भव्य स्वागत किया गया। चेयरमैन सतीश कुमार के अनुसार आयोग में ऑनलाइन सिस्टम को सुदृढ़ करने के साथ साथ पारदर्शिता लाना प्राथमिकता रहेगी। साथ ही काउंसलिंग प्रोसेस की वजह से आ रही परेशानियों से भी निपटने के लिए हल निकालने के लिए काम किया जाएगा। नवनियुक्त चेयरमैन बिग्रेडियर सतीश कुमार शर्मा ने कहा कि आयोग के परिणामों में कोताही न हो, इसके लिए काम किया जाएगा। उन्होंने कहा कि पिछले दिनों कुछ परिणाम लटके हुए थे, लेकिन धीरे धीरे सारे परिणामों को निकाला जा रहा है।
पिछले साढ़े तीन साल से यहाँ पर हूँ मेंबर के तौर पर और सारी प्रक्रिया को अच्छी तरह से समझता हूँ। कुछ एक चीज़ें हैं जिनमें इम्प्रूवमेंट करने की है हमें ज़रूरत। एक ऑनलाइन सिस्टम हमने जो एप्लीकेशन के लिए चलाया था, उसको और सुदृढ़ करने की ज़रूरत है, कुछ एक खामियाँ हैं। और बाकी चीज़ें आगे जैसे जैसे चलते जाएँगे, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की एक्सप्लॉयटेशन करके ये जो हमारा एप्लीकेशन और रिकमेंडेशन के बीच का समय है, उसको कम करने की कोशिश, ये सबसे बड़ी प्राथमिकता रहेगी हमारी। उसको हम शुरू में उसमें चूँकि नया सिस्टम था, शुरू कर रहे थे उसको, इसलिए कुछ एक उसमें डिले हुई होगी, लेकिन अब जो है वो सुचारू रूप से चलने लगा है। काउंसलिंग या सर्टिफिकेट्स की एक तरह से जो वेरिफिकेशन है वो ज़रूरी है, वो होती ही रहेगी, वो होनी पड़ेगी, और उसमें जितनी ज़्यादा हम स्पीड ला पाएँगे उतनी कोशिश करेंगे। अभी वैसे ज़्यादा डिले नहीं है, शुरू में शायद हुई हो।
सर कुछ पोस्ट कोर्स के रिजल्ट भी अटके हुए हैं, कोई एक हज़ार के करीब हैं, तो उम्मीद जताएँ कि आपके अब उसके आने के बाद वो।
अभी आप देख रहे होंगे रोज़, हर रोज़ नहीं तो दूसरे दिन एक ना एक रिज़ल्ट निकल रहा है, तो वो हमने प्रक्रिया लगातार चल रही है। एक्यूरेसी की हमें बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है, कोई उसमें गलती नहीं होनी चाहिए, कोई कोताही उसमें नहीं हो जाए, इसलिए थोड़ा सा समय लगता है, लेकिन रिज़ल्ट हम बिल्कुल एक्यूरेट निकालते हैं कभी उसमें, तो उसमें थोड़ा सा वक्त लगता है, नहीं तो आजकल जो है ठीक मैं समझता हूँ उनकी स्पीड से रिजल्ट्स आ रहे हैं।
वहीं कई बार एक साथ ही चयन आयोग और लोक सेवा आयोग की परीक्षाएँ एक साथ होती हैं, जिस पर चयन आयोग का कहना है कि आयोग आगामी समय में इस तरह की परेशानियों से निपटने के लिए कोशिश करेगा ताकि अभ्यर्थियों को खामियाजा न भुगतना पड़े।
उस पर हम पूरी कोशिश करते हैं। जो डेट्स है ये हमारे कंट्रोल ऑफ एग्जामिनेशन है, ये सारे इनके पास वो डाटा है उपलब्ध कि किस किस की डेट्स कब हैं किस एग्ज़ाम की। तो कभी हम ऐसी डेट कभी सेट नहीं करते जिसके ऊपर ऑलरेडी किसी ने कुछ शेड्यूल किया हुआ हो कोई एग्ज़ाम। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमने शेड्यूल कर दिया और कोई दूसरे शेड्यूल करते, तो जहाँ तक हो सके हम दूसरे एग्ज़ाम्स में तो हम स्किल टेस्ट वगैरह है, उसमें हम एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन जैसे रिटन एग्ज़ाम है उसमें हम एडजस्ट करना हमें मुश्किल होता है। तो ये पूरी कोशिश रहती है कि कभी इन आपस में क्लैश ना हो।
इस अवसर पर आयोग के सचिव डॉक्टर जितेंद्र कंवर, कमल सिंह, उत्तम पटियाल के अलावा अन्य आयोग के सदस्य एवं स्टाफ मौजूद रहा।